आम सभी लोगों का एक पसंदिता और मिठा फल होता है इसे बच्चे बड़े और बुटे बड़े प्यार से खाते हैं इसमें कोई संदिय नहीं कि फलों का राजा आम स्वास्ते गुणों का खजाना होता है लेकिन क्या आपने आम की पतियों के बारे में जाना है कभी आम की पतिया आउसदिय गुणों का खजाना होती है। पतियों में सकती साले एंटी ऑक्सिडेंट गुण होते है। एक बोटल में भर कर रख ले। अब इन में से एक एक चमच सुबह साम पानी के साथ सेवन करे। या फिर आम की दस पतियों को लेकर साव में सुखाए और आधा लिटर पानी में पकाए। चब एक चोथाई सेश रहे तब तंडा होने के बाद छान कर सुबह साम पिलाए। इसे डायबिटिस पूरी तरह कंट्रोल में रहता है। आम की पतियों की पाउडर को 2-5 ग्राम की मातरा में गुनगुने पाने के साथ पिते रहने से मधुमें नियंतरन में रहता है। इसके अलावा आम की पतिया उच्छ रक्त चाप को नियंतरन में रखने का भी एक बहतरिन इलाज है। इसके लिए आम की दस पतियों को लेकर साब करके पाने में उबालकर चोथाई सेश रहने पर सुबह साम पिये। इससे ब्लड प्रेसर कंट्रोल में रहता है। दातों में दर्द हो, मसूड से खुन आ रहा हो तो आम की पके हुए पत्तों को सुखा कर पाउडर बनाए। इसके साथ फिटकरी और काला नमक मिला कर मंजन करने से हिलते हुए दात मजबद बनते हैं और खुन आना बंद हो जाता है। ये पत्ते बेचेनी और चिंता को दूर करने में भी सहायक होते हैं। इसके साथ ही आम की पत्तियों का साव में सुखाय होए पाउडर का नित्य सेवन करने से गुर्दे की और पित की पत्तरी को दूर करने में सहायता मिलती हैं। इसके अत्रिक्त रात में एक गिलास पानी में आम के सुखी होए पत्तियों के पाउडर को मिला दे। सुख उस पानी को पिने से पत्तरी तूटकर निकल जाती है। आम की पत्तिया खांसी को दूर करने का जबर्जस्त और देशी इलाज है। इसके लिए आठ शे दस आम की पत्तियों को पाने में उबालकर एक चोथाई से स्रेने पर ठंडा होने के बाद चान कर सहद मिलाकर रोजाना पिये। इससे सर्दी खांसी और दमा में जल्दी ही फाइदा महिसूस होता है। साया में सुख़ए हुए पत्तों के पाउडर को पानी के साथ रोजाना पिने से खुनी पेचिस में भी जबर्जस्त फाइदा होता है। अगर किसी का गला बैट कया हो गले में खराबी हो आवाज ठीक ना हो तो आम की पत्तियों को पाने में अबाल कर गुन गुने पाने से गरारा करे। दिन में दो से तीन बार ऐसा करने से आवाज खुल जाती है। कान में दर्द होने पर भी आम की पत्या घरेलू इलाज है। आम की कुमल पत्यों का रस निकाल कर 4-5 बुंदे कान में डालने से कान का दर्द ठीक हो जाता है। सरिल के जले हुए हिस्चे पर आम की पत्यों के पावडर की राक सिडकने से जल्दी ही जलन खत्म होती है और घाउं भी चल्दी बरने लगता है। इसके साथ ही अगर हिचकी की समस्या है तो आम की पत्यों को जलाए और इसका धुआ कुछ देर तक लेने से हिचकी खत्म हो जाती है तो दस्तो सुना आपने कि आम के साथ साथ आम की पत्या भी कितने फाइदेमंद होती है कहीं प्रकाल की बिमारियों में आप आम की पत्तियों की मदद से घरेलू इलाज कर सकते हैं